हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? आई होप बहुत अच्छे होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 9 चैप्टर नंबर 4 की Exercise 4.2 को। सबसे पहले इस एक्सरसाइज का कंसेप्ट समझेंगे, देन हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले देखो बच्चों क्या है इस एक्सरसाइज के अंदर, solution of a linear equation. अब जो हमने Linear Equation के बारे में Exercise 4.1 में पढ़ा है, अब बात आती है कि भाई उसके सॉल्यूशंस को कैसे फाइंड आउट किया जाए। बड़ा सिंपल होता है। सबसे पहले मीनिंग समझो कि सॉल्यूशन ऑफ Linear Equation का मीनिंग क्या होता है। देखो ध्यान से, the value on which the result of equation becomes zero is called solution. ऐसी वैल्यू जिसके ऊपर हमारी इक्वेशन का रिजल्ट जीरो हो जाए उस वैल्यू को सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन कहा जाता है। एग्जाम्पल से समझेंगे। मान लो हमने एक Linear Equation ले ली बच्चों, two x minus three equal to zero. यहां पे हमें क्या करना है, जो भी वेरिएबल है ना उसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखो यहां पे क्या करेंगे हम, two x minus three equal to zero है तो टू एक्स इक्वल टू थ्री हो जाएगा और एक्स की वैल्यू क्या आ गई, थ्री बाई टू। तो ये क्या हो गई हमारी, ये value solution of this equation कहलाएगी। क्योंकि अगर मैं इस वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट करूंगा ना तो मेरा रिजल्ट जीरो आएगा। पुट करके देख लेना। तो ये हमारा क्या हो गया, सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। अब बात आती है यहां पे solution of linear equation in two variable. अगर आपके पास कोई linear equation in two variable दे रखी है, उसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है तो कैसे किया जाता है, ध्यान से देखना। मैंने एक इक्वेशन ले ली बच्चों, ये x plus two y equal to six, दो वेरिएबल हैं x और y, इसके सॉल्यूशन निकालने हैं। कैसे निकालेंगे, बड़ा सिंपल है। आप कोई भी एक वेरिएबल पकड़ लो, मान लो मैंने सोचा सर x ले लिया, चलो भाई x ले लिया, कोई भी वैल्यू ले लो जो आपके दिल में हो x की, कोई भी यहाँ पे रियल वैल्यूज लेके चलेंगे। x की वैल्यू ले ली सर मैंने जीरो, क्या ले ली, जीरो। बस इसके अंदर पुट कर दो, x की जगह मैंने क्या किया, zero plus two y equal to six, तो क्या आ गया बच्चों, टू वाई इक्वल टू सिक्स और y इज इक्वल टू क्या आ गया, सिक्स बाई टू, मतलब y की वैल्यू क्या मिल गई, थ्री मिल गई। तो x इक्वल टू जीरो पे मेरा y इक्वल टू क्या आ गया, थ्री। तो ये हमारा क्या आ गया, सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। अब किसी बच्चे का दिल कर रहा है सर मैं x इक्वल टू जीरो तो नहीं लूंगा, ये तो आपने वैल्यू ली है, मैं x इक्वल टू टू लेना चाहता हूं। चलो भाई आपका दिल कर रहा है x इक्वल टू टू लेने का, ले लिया भाई x इक्वल टू टू। हमें क्या करना है, इस इक्वेशन में x की जगह टू पुट करना है और y की वैल्यू निकाल लेनी है। तो आ जाओ भाई इधर, देखो क्या है equation, x plus two y equal to six, x की जगह टू पुट कर दिया, two plus two y equal to six, तो यहां पे two y equal to six minus two, तो टू वाई इक्वल टू क्या हो गया, फोर, और y इक्वल टू क्या आ गया बच्चों यहां पे टू टू जा फोर, तो y की वैल्यू भी टू मिल गई।
तो ये भी हमारा क्या कहलाएगा, सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन कहलाएगा, क्योंकि ये वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे तब भी हमारी left hand side equal to right hand side आ जाएगी। क्लियर बात है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया। अब भाई एक बच्चा और कह रहा है कि सर मैं इन वैल्यू को पसंद नहीं करता, मैं तो नहीं मान रहा इन वैल्यू को, मैं कुछ और लेना चाहता हूं। चलो भाई किसी बच्चे ने और क्या किया, x की वैल्यू कुछ और ले ली, मान लो x की वैल्यू मान लो यहां पे 10 ले ली, भाई मैं तो 10 लूंगा, बड़ी वैल्यू लूंगा। चलो भाई 10 ले ली, 10 पुट करो यहां पे, तो क्या हो गया 10 plus two y equal to six, तो यहां पे two y equal to six minus ten, तो टू वाई इक्वल टू क्या आ गया माइनस फोर, और y इक्वल टू क्या आ गया माइनस फोर बाई टू, तो रिजल्ट क्या निकला माइनस का टू। तो भाई x इक्वल टू टेन पुट करने के बाद y इक्वल टू क्या आ गया माइनस टू आ गया। ऐसे ही मतलब अलग अलग वैल्यूज अगर हम किसी वेरिएबल की पुट करते जाएंगे ना, तो दूसरे वैल्यू, दूसरे वेरिएबल की कोई ना कोई वैल्यू हमें मिलती चली जाएगी। हम y की वैल्यू पुट करके भी x की निकाल सकते हैं, ऐसा कंपलसरी नहीं है कि x की ही रख के y की निकालनी है, y की रख के x की भी निकाल सकते हैं। y की value zero one two three four up to infinity कोई भी रखते चले जाओ, ऐसे ही x की वैल्यू आती चली जाएंगी। तो भाई linear equation in two variable के कितने सॉल्यूशन हुए बच्चों, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन। कि linear equation in two variable के बहुत सारे सॉल्यूशन हो सकते हैं, क्योंकि जितनी वैल्यू हम पुट करते जाएंगे उतने ही रिजल्ट मिलते चले जाएंगे और वो सारी वैल्यूज हमारी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। समझ में आ गई बात? मैंने थोड़ा सा टाइम यहां पे पता है किस लिए लगाया, ये कंसेप्ट समझाने के लिए कि linear equation in two variable के इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होते हैं। समझ में आ गई बात? चलें अब क्वेश्चंस पे, यही कंसेप्ट है बस एक्सरसाइज के अंदर और कुछ भी नहीं है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं क्या है। Which one of the following option is true and why? Y equal to three x plus five. हमें इक्वेशन दे रखी है बच्चों, y equal to three x plus five. इसके एक यूनिक सॉल्यूशन, एक सॉल्यूशन होगा, टू सॉल्यूशन होंगे या इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होंगे। अभी अभी कंसेप्ट समझाया था मैंने कि अगर हमारे पास linear equation in two variable है तो उसके कितने सॉल्यूशन होंगे, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन। तो हमारा यहां पे क्या हो गया, थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब रीजन पूछ ले आपसे कि रीजन भी बताओ, तो बड़ा सिंपल सा रीजन है कि हम यहां पे x की कोई वैल्यू पुट करते जाएंगे तो हमें डिफरेंट डिफरेंट y की वैल्यूज मिलती चली जाएंगी। So linear equation in two variable always have infinite many solution. अब यहां पे थोड़ा सा करके दिखा देता हूं। मान लो हमने भाई क्या किया, x की वैल्यू वन पुट कर दी, y, y की वैल्यू देखो क्या मिलेगी यहां पे, y equal to three multiply one plus five, क्या मिल गया y इक्वल टू एट। तो x equal to one put करने के बाद y इक्वल टू एट मिल रहा है, ये क्या हो गया सॉल्यूशन। अब मान लो मैंने x equal to two put कर दिया, टू पुट करेंगे थ्री टू द सिक्स और फाइव इलेवन, तो y की वैल्यू इलेवन मिल जाएगी।
X की वैल्यू मान लो मैंने जीरो पुट कर दी तो y की वैल्यू क्या मिल जाएगी, फाइव मिल जाएगी। मान लो मैंने x की वैल्यू टेन पुट कर दी तो y की वैल्यू क्या मिल जाएगी बच्चों, थर्टी फाइव मिल जाएगी। मान लो हमने नेगेटिव वैल्यू पुट कर दी, x की वैल्यू मान लो माइनस वन पुट कर दी, माइनस वन पुट करेंगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। तो बच्चों देखो कितने सारे सॉल्यूशन निकलते जा रहे हैं। तो हमेशा ये बात ध्यान रखनी है, linear equation in two variable के इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होते हैं। क्लियर? आगे चलें, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, write four solution for each of the following equation. हमें यहां पे कुछ इक्वेशन दे रखी हैं जिनके हमें चार चार सॉल्यूशन निकालने हैं। होते तो बहुत सारे हैं linear equation in two variable के, बट आप कोई भी चार निकाल सकते हैं जो आपका दिल कर रहा हो। सबसे पहले आ जाओ फर्स्ट वाली पे, क्या है भाई, two x plus y equal to seven, ये हमें इक्वेशन दे रखी है। सबसे पहले हमने क्या किया भाई, x इक्वल टू वन ले लिया, x equal to one put किया तो two multiply one plus y equal to seven, तो two plus y equal to seven और y is equal to क्या आ गया, सेवन माइनस टू मतलब फाइव आ गया। सॉल्यूशन मिला, क्या मिला भाई, x इक्वल टू वन पे y इक्वल टू आ गया फाइव। निकाल लोगे ना अब और भी, x इक्वल टू टू पुट करके देख लो, x टू पुट करेंगे तो टू टू जा फोर, यहाँ पे two multiply two plus y equal to seven, तो y इक्वल टू क्या हो गया, सेवन माइनस फोर और y इक्वल टू क्या आ गया, थ्री। तो भाई दूसरा सॉल्यूशन क्या मिल गया मेरा, x इक्वल टू टू पुट करने के बाद y इक्वल टू थ्री मिल गया। अब आप ये सोच रहे होगे सर मैं ये वैल्यू तो नहीं रखना चाहता, मैं तो और कुछ रखना चाहता हूं। तो भाई जो भी आपका दिल कर रहा हो वो वैल्यू आप पुट करते जाओ, सॉल्यूशन निकालते जाओ। ऐसे ही आप चार पांच सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, हमें चार ही लिखने हैं तो चार ही लिख दो, कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अपने पास से भी खुद से ट्राई किया करो, टेपा टापी नहीं करनी भाई, हमें को नोटबुक कंप्लीट करनी है, कंसेप्ट सीखना है, खुद से ट्राई करके देखो, ठीक है। आगे चलो सेकंड वाले पे आ जाओ भाई, क्या दे रखी है equation, pi x plus y equal to nine, ये दे रखी है। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे ये पाई पुई क्या आ गया भाई, डरने की जरूरत नहीं है। देखो इसके दो तरीके से सॉल्यूशन बताता हूँ, इजी वाला सॉल्यूशन भी और थोड़ी सी डिफिकल्ट वैल्यू आती है वो भी। सबसे पहले आपका दिल करेगा सर मैं x इक्वल टू वन पुट करना चाहता हूं, कर लो भाई, करेंगे तो pi multiply one plus y equal to nine, तो यहां पे क्या आ गया, pi plus y equal to nine और y की वैल्यू क्या आ गई, नाइन माइनस पाई, आ गई या नहीं आ गई। तो सॉल्यूशन क्या हो गया भाई, x इक्वल टू वन पे y इक्वल टू क्या मिल गया, नाइन माइनस पाई, ये हमारा आंसर हो गया, एक सॉल्यूशन हो गया। अब दूसरा तरीका क्या है भाई, हम यहाँ पे पाई की फॉर्म में ही हम वैल्यू पुट कर दें। मान लो मैंने पुट कर दिया भाई x equal to two by pi put कर दिया, क्योंकि पाई से पाई कट जाएगा ना वैल्यू पुट करने पे, तो टू बाय पाई रख दिया मैंने मान लो x की जगह। तो देखते हैं भाई क्या आता है यहाँ पे, Pi multiply two by pi plus y equal to nine. Pi से पाई कट गया, तो टू इधर जाएगा तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी सेवन, तो y इक्वल टू सेवन, ये भी हमारा सॉल्यूशन हो गया। ठीक है, अगर ये चीज गलत लग रही है, डिफिकल्ट लग रही है तो इसको छोड़ देना। ऐसे ही x equal to one put किया, आंसर आ गया। Y x equal to two put किया, फिर दूसरी y की वैल्यू लिख देना, x इक्वल टू थ्री पे रख देना, x इक्वल टू फोर पे रख देना, चार सॉल्यूशन हो गए। कर दोगे, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट वाले पे आ जाओ भाई, क्या दे रखा है थर्ड वाले में, x equal to four y. सबसे पहले मैंने क्या किया, x equal to one put किया, तो यहां पे x की जगह वन पुट करूंगा तो वन इक्वल टू फोर y और y इक्वल टू क्या आ गया बच्चों, वन बाई फोर, फोर नीचे चला जाएगा तो y इक्वल टू क्या मिल गया, वन बाई फोर, ये आंसर हो गया। अब दूसरा मैं क्या करता हूं, x equal to two put कर लेता हूं। x की जगह टू पुट करूंगा तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, two equal to four y और फोर नीचे आएगा तो two by four equal to y, two one जा टू, टू टू जा फोर, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई, वन बाई टू आ गई। ये भी हमारा सॉल्यूशन आ गया। अब सिंपल सा सॉल्यूशन, सबसे इजी सॉल्यूशन क्या होता है, x की वैल्यू जीरो पुट कर लो, x जीरो पुट करेंगे तो y क्या हो जाएगा, जीरो बाई फोर, y भी जीरो हो जाएगा, ये भी सॉल्यूशन आ गया। ऐसे ही निकाल लोगे चार सॉल्यूशन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, आगे चलें, चलो भाई नेक्स्ट क्या दे रखा है, check which of the following are solution of the equation x minus two y equal to four and which are not. हमें कुछ यहां पे वैल्यूज दे रखी हैं जिनको हमें चेक करना है कि वो इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है या नहीं है। अब यहां पे देखो बच्चों, हमें इक्वेशन क्या दे रखी है, x minus two y equal to four. अब इस इक्वेशन को अगर ध्यान से देखोगे तो एक लेफ्ट हैंड साइड एक राइट हैंड साइड है। हमें बस जो वैल्यू दे रखी है ना वो इसके अंदर पुट करनी है। अगर वो वैल्यू पुट करने के बाद लेफ्ट हैंड साइड इक्वल आ जाए राइट हैंड साइड के तो वो सॉल्यूशन है, नहीं तो नहीं है। अब ध्यान से देखो, सबसे पहले फर्स्ट वाली वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो कोमा टू। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि सर जीरो टू किसकी जगह कौन सा रखें। भाई हमारे कोऑर्डिनेट कैसे लिखे जाते हैं, पहले वैल्यू किसकी होती है x की, दूसरी वैल्यू y की। तो x इक्वल टू जीरो पुट करना है, y इक्वल टू टू पुट करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड देखो क्या आती है भाई, सिंप्लीफाई होके x की जगह क्या पुट करेंगे, जीरो माइनस टू मल्टीप्लाई y की जगह टू। तो यहां पे क्या आ गया, जीरो जीरो तो जीरो हट गया भाई, जीरो तो रहा ही नहीं, माइनस टू टू जा फोर। लेफ्ट हैंड साइड क्या आई, minus four. Right hand side क्या है बच्चों हमारी, प्लस का फोर, इक्वल है नहीं है, तो यहां पे क्या लिख देंगे, left hand side not equal to right hand side.
सो क्या है भाई, zero comma two is not a solution, not a solution. आसान था, कोई दिक्कत नहीं है। अगली वाली वैल्यू को चेक करेंगे भाई। अगली वैल्यू क्या है, टू कोमा जीरो। हमारे पास इक्वेशन क्या है, x minus two y equal to four. Value है हमारे पास टू कोमा जीरो। कंपेयर करेंगे यहां पे किससे, x कोमा वाई से। तो x की जगह हम टू पुट करने वाले हैं, y की जगह जीरो। तो लेफ्ट हैंड साइड को सोल्व आउट करो बच्चों, x की जगह two minus two multiply y की जगह जीरो। तो यहां पे क्या आ गया, two two my two multiply zero zero हो जाएगा, टू माइनस जीरो क्या आ गया हमारे पास, टू आ गया। लेफ्ट हैंड साइड क्या रिजल्ट आ गया, टू। राइट हैंड साइड क्या है, फोर। तो राइट हैंड साइड हमारे पास रिजल्ट है फोर। तो हमारा यहां पे भी क्या आ गया, left hand side not equal to आ गई राइट हैंड साइड के। तो ये भी क्या होगा, नॉट ए सॉल्यूशन होगा या नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा। आगे चलो भाई, आगे दे रखा है फोर कोमा जीरो, थर्ड पार्ट पे आ जाओ। फोर कोमा जीरो को चेक करना है, इसका मतलब x की जगह क्या पुट करने वाले हैं, फोर, y की जगह जीरो। इक्वेशन क्या है हमारी, x minus two y equal to four. Put करो भाई, x की जगह फोर पुट किया, माइनस में टू मल्टीप्लाई y की जगह जीरो इक्वल टू फोर। तो यहां पे क्या आ गया, four minus two zero zero equal to four. तो फोर इक्वल टू फोर आ गया। लिख दो भाई left hand side equal to किसके आ गई, राइट हैंड साइड के। तो यहां पे क्या हो जाएगा, so four comma zero is a solution. Clear, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया, बस वैल्यू पुट करते चले जाओ। आगे चलते हैं भाई, क्या है आगे, डराने वाली वैल्यू आ गई भाई, रूट वाली वैल्यू। घबरा जाते हो ना रूट वाली वैल्यू से, क्यों डरते हो भाई, जब मैं साथ में हूं आपके, क्यों टेंशन लेते हो, चिंता मत किया करो। देखो सिंपल सी बात है, इक्वेशन क्या दे रखी है, x minus two y equal to four. Value क्या दे रखी है हमें, अंडर रूट टू और फोर रूट टू। सबसे पहले वही अपना कंसेप्ट, जो भी तरीका है ना, जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करो। x की वैल्यू क्या हो गई भाई, रूट टू, और y की वैल्यू क्या हो गई, फोर रूट टू। पुट कर दो इक्वेशन में, x की जगह रूट टू, y की जगह माइनस का two multiply four root two equal to four होना चाहिए। सिंप्लीफाई करो भाई, देखो ये root two minus two four जा eight root two equal to four. क्या आपको लगता है ये सिंप्लीफाई होके फोर आ जाएगा? नहीं आएगा ना, तो बस लिख दो left hand side not equal आ गई हमारी किसके, राइट हैंड साइड के। तो ये क्या हो गया, नॉट ए सॉल्यूशन।
समझ में आ गया था ना इजी। लास्ट वाला देखते हैं भाई क्या है, फिफ्थ, वन कॉमा वन, एक्स की वैल्यू भी वन पुट की जाएगी, वाई की वैल्यू भी वन पुट की जाएगी। इक्वेशन क्या है, x minus two y equal to four. तो x की जगह वन पुट किया, y की जगह वन पुट किया, तो यहाँ पे वन माइनस टू वन जा टू इक्वल टू फोर, टू में से वन गया, साइन माइनस का रहेगा, माइनस का वन इक्वल टू फोर होता है या नहीं? नहीं होता है, नॉट इक्वल आ गया। तो यहाँ पे लिख देंगे लेफ्ट हैंड साइड हमारी क्या आ गई बच्चों, not equal to right hand side. तो ये भी क्या हो जाएगा, नॉट ए सॉल्यूशन। क्लियर है ना? आसान आसान से क्वेश्चन है, हलवा हलवा से फटाफट कर दोगे, चुटकियों में नंबर बना दोगे। ठीक है, आगे चलें, चलो भाई लास्ट क्वेश्चन क्या है भाई, find the value of k. K constant दे रखा है, उसकी वैल्यू हमें यहां पे फाइंड आउट करनी है। If x equal to two, y equal to one is a solution of the equation two x plus three y equal to k. हमें यहां पे linear equation in two variable दे रखी है, क्या है भाई, two x plus three y equal to k, ये हमें एक इक्वेशन दे रखी है। इसका सॉल्यूशन क्या है, x इक्वल टू टू और y इक्वल टू वन इसका सॉल्यूशन है। तो यहां पे क्या लिखेंगे भाई, सॉल्यूशन क्या दे रखे हैं, x इक्वल टू टू और y इक्वल टू वन। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इन वैल्यूज को अपनी इक्वेशन में रखता हूं तो मेरी लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड इक्वल हो जानी चाहिए, तभी तो ये सॉल्यूशन बोली जाएंगी। तो यहां पे क्या करेंगे, पुट इन इक्वेशन, पुट करो भाई, यहां पे पुट किया टू मल्टीप्लाई एक्स की जगह टू पुट किया, प्लस में थ्री मल्टीप्लाई वाई की जगह वन पुट किया इक्वल टू के। टू टू जा फोर प्लस थ्री वन जा थ्री इक्वल टू के। तो यहां से देखो four plus three seven equal to k. किसकी वैल्यू निकालनी थी, के की वैल्यू। तो के की वैल्यू क्या निकल के आ गई, सेवन। तो के की वैल्यू जब सेवन होगी ना यहां पे, तभी हमारा x इक्वल टू टू और y इक्वल टू वन इसके सॉल्यूशन होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। क्लियर, मिल गई वैल्यू। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि क्लास टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ की भी वीडियो आपको नेक्सा क्लासेस पे मिलेंगी। और कोई वीडियो अगर आपको मिलने में दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो सर्च करते टाइम साथ में नेक्सा लिखिए, आपको जरूर वीडियो मिल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम लगती है कमेंट कीजिए, मैं ट्राई करता हूं आपके कमेंट रीड करने की और ज्यादा से ज्यादा सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करने की। Thank you students, love you student for your support. Thank you students.